नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की और इसके बाद में हम लोग बात करेंगे एक और बड़ी परीक्षा हो गई है स्थगित और लास्ट में हम लोग बात करेंगे कि प्रदेश के जितने भी रिक्त पद हैं सभी पदों को भरने की मांग की गई है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी तरह की अथेंटिक अपडेट्स मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं सबसे पहली सूचना को। इसके बारे में मैंने सुबह की वीडियो में बताया था उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती के बारे में कि अभी हाई कोर्ट बंद है, सुनवाई हो नहीं रही है, लेकिन अब अच्छी सूचना आ गई है। सूचना ये है कि अब इस केस की सुनवाई बहुत जल्दी होगी, यानी कि छः तारीख को, छः मई को इस केस की सुनवाई होने जा रही है। केवल सुनवाई का ही इंतजार था और इस केस में 90% चांसेस हैं कि विद्यार्थियों को लाभ मिलेगा। विद्यार्थी कम से कम चार साल की उम्र सीमा में छूट की मांग कर रहे थे, चूंकि 2016 के बाद से दरोगा भर्ती आई नहीं थी और जब ये दरोगा भर्ती का विज्ञापन आया तब जो एज की गणना की गई है वो 31 जुलाई 2021 से की गई है। हालांकि जुलाई अभी तक आया नहीं है, जबकि पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड की तरफ से कहा गया था और सरकार की तरफ से कहा गया था, सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश दिया था कि प्रत्येक साल दरोगा भर्ती निकाली जाए, लेकिन पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड ने हर साल इस भर्ती को नहीं निकाला, उसमें विद्यार्थियों का दोष नहीं है और इसलिए विद्यार्थियों ने ये मांग की है कि 2017 से जो एज की गणना है वो की जाए। ये देख सकते हैं आप लोग, 17 मार्च को ये केस फाइल किया गया था, केस नंबर भी देख लीजिए और यहाँ पर लिखा हुआ है कि 6 मई को लिस्टेड है। ये देखिए यहाँ पर लिखा है 6 मई को ये केस को जो है लिस्ट किया गया है और अश्विनी कुमार मिश्रा सिंगल बेंच और यहाँ पर जो पिटिशनर हैं वो दीपक कुमार हैं और 17 अदर्स हैं। एडवोकेट जो हैं वो सिद्धार्थ खरे हैं, ये अशोक खरे के पुत्र हैं। जो केस होते हैं वो सिद्धार्थ खरे के नाम से ही ज़्यादातर होते हैं, फाइल किए जाते हैं और बहस करेंगे इसमें मशहूर जो वकील हैं अशोक खरे। और इसके बारे में मैंने सुबह भी बताया था कि काफ़ी मजबूत केस है, विद्यार्थियों ने और जो एडवोकेट हैं उन्होंने बहुत सारे साक्ष्य लगाए हैं और लगभग पूरी संभावना है कि विद्यार्थियों के पक्ष में ही जो है ऑर्डर आएगा। अब देखते हैं क्या बहस होती है। जो भी आपको अपडेट होगी दरोगा भर्ती की पल पल की जो अपडेट है वो मैं आपको इस चैनल के माध्यम से दे दूंगा। इसके बाद में अब अगली एक सूचना है कि एक और बड़ी परीक्षा भी हुई स्थगित। सुबह की वीडियो मैंने आप लोगों से बताया था कि आजकल जितनी भी सूचनाएं आती हैं ज़्यादातर सूचनाएं परीक्षाओं के स्थगित होने की ही आती है। आज केंद्र सरकार ने एक घोषणा किया है कि जेईई मेंस की जो परीक्षा होने वाली थी उसको भी पोस्टपोन कर दिया गया है। ये देखिए यहाँ पर लिखा है जेईई मेन 2021 कोरोना की वजह से मई सत्र की जो परीक्षा वो स्थगित कर दी गई है, शिक्षा मंत्री ने दी जानकारी।
आगे लिखा कि कोरोना वायरस की वजह से JEE main 2021 joint engineering entrance exam JEE mains, जिसके द्वारा भारत के जितने भी इंजीनियरिंग संस्थान हैं यानी कि एनआईटीज़ और आईआईटीज़, उसमें विद्यार्थी प्रवेश लेते हैं। जेईई मेंस के बाद में फिर होता है जेईई एडवांस, और जेईई एडवांस के द्वारा जो एडमिशन होता है वो आईआईटीज़ में होता है, और जेईई मेंस के द्वारा जितने भी एनआईटीज़ होते हैं जैसे एम एन एन I T इत्यादि, उसमें एडमिशन विद्यार्थी लेते हैं। आगे लिखा है कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने विद्यार्थियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए 24 मई से शुरू हो रही जेईई मेन परीक्षा 2021 को स्थगित कर दिया है और इस परीक्षा को कोरोना वायरस के बढ़ते हुए मामलों को देखते हुए स्थगित किया गया है। मई सत्र की परीक्षा 24 मई, 25 मई और 26 मई, 27 मई और 28 मई को आयोजित होनी थी। सुबह के वीडियो में भी मैंने बताया था कि मई में होने वाली सभी परीक्षाएं जो है वो स्थगित कर दी जाएंगी और इसकी जो सूचनाएं हैं लगातार आ भी रही हैं। और इसी के संबंध में जो भारत के शिक्षा मंत्री हैं उन्होंने भी ट्वीट किया है, डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने, looking at the present situation of the COVID nineteen and keeping student safety in mind, JEE Mains May 2021 session has been postponed. Students are advised to keep visiting the official website of NTA for further updates. और ये पूरी नोटिस जो है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की तरफ से डाल दी गई है। अभी आगे की जो तारीख है उसके बारे में कुछ भी नहीं बताया गया है और ये बताया गया है कि कि जो स्टूडेंट हैं, कैंडिडेट्स हैं, उनको एडवाइस दी जाती है कि वो जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको विजिट करते रहें। आगे इसके बारे में जानकारी दे दी जाएगी कि आखिरकार ये जो परीक्षा है वो कब तक होगी। चलिए इसके बाद में देखते हैं अगली सूचना को। अगली सूचना है प्रदेश के सभी 24 लाख रिक्त पदों को भरने की मांग। आज के आज सुबह के लगभग सभी प्रमुख समाचार पत्रों में ये जानकारी दी गई थी कि प्रदेश में और पूरे देश में 75 लाख लोगों की जो नौकरियां हैं वो चली गई हैं। ये आज ही के समाचार पत्र है जिसमें लिखा हुआ है कि महामारी की दूसरी लहर ने छीनी 75 लाख नौकरियां। उधर पिछले एक साल से कोरोना का कोरोना का जो कहर है वो लगातार जारी है, जिसकी वजह से बहुत सारे जो परीक्षा के परिणाम वो जारी नहीं हुए हैं, नई भर्तियों के विज्ञापन भी जारी नहीं हुए हैं। विद्यार्थी अवसाद से ग्रसित हैं कि उनके भविष्य का क्या होगा आखिरकार। इसी के संबंध में युवा मंच ने आज ये मांग की है कि प्रदेश में जितने भी रिक्त पद हैं सभी रिक्त पदों में भर्ती की जाए और योगी सरकार इसके लिए स्पेशल अभियान चलाए और इसकी घोषणा सरकार अभी ही कर दे, ताकि विद्यार्थियों का जो दिमाग है वो कोरोना से हट करके अपनी पढ़ाई लिखाई में चला जाए, अपने टारगेट पर चला जाए और विद्यार्थी चुपचाप अपनी पढ़ाई करें। युवा मंच के संयोजक हैं राजेश सचान, उनकी तरफ से ये प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है कि अप्रैल में 75 लाख नौकरियां खत्म होना बेहद चिंताजनक है। युवा मंच आजीविका संकट से भी निपटने के लिए कदम उठाए जाएं। प्रयागराज सीएमआईआई ने दावा किया है कि कोरोना की दूसरी खतरनाक लहर से देश में बिगड़ रहे हालात से अप्रैल महीने में 75 लाख नौकरियां खत्म हो गई हैं। इसे चिंताजनक बताते हुए युवा मंच के संयोजक राजेश सचान ने कहा कि अगर मोदी सरकार इन हालातों से निपटने के लिए फौरी तौर पर कदम नहीं उठाए तो भविष्य में देश में बेकारी का संकट और गंभीर होगा। उन्होंने कहा कि जिस तरह महामारी की दूसरी लहर के ज्यादा खतरनाक होने की विशेषज्ञों की चेतावनी को नजरअंदाज कर फरवरी मार्च 2021 में कोरोना खत्म होने के कगार पर है। प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में कोरोना नियंत्रित करने में कामयाबी का महिमा मंडन किया जाता रहा है और तैयारी करने के लिए मिले छह सात महीने के इस बेशकीमती वक्त को मोदी सरकार ने गैर सरकारी आयोजनों में जाया किया, जिसका दुष्परिणाम आज देश भुगत रहा है। हालांकि मोदी सरकार ने जीत की जो घोषणा है कोरोना के खिलाफ वो बहुत जल्दी कर दी थी और जीत हुई नहीं थी, युद्ध चल रहा था। और नीचे लिखा है कि जिससे ना सिर्फ लोगों के अनगिनत जाने जा रही हैं बल्कि बेकारी के भी भयावह होने के आसार हैं। उन्होंने मोदी सरकार से मांग की है कि भयावह हो रहे आसन्न बेरोजगारी के संकट से निपटने और रोजगार सृजन के लिए ठोस कदम उठाए जाएं। साथ ही देश भर में अरसे से रिक्त 24 लाख पदों को भरने की घोषणा भी की जानी चाहिए। उन्होंने योगी सरकार से भी मांग की है कि उत्तर प्रदेश में मौजूदा विकट हालात में मई जून में परीक्षाओं का आयोजन संभव नहीं है, इसलिए इस अवधि का सदुपयोग सभी लंबित भर्तियों को पूरा कर नियुक्ति देने और प्राथमिक विद्यालयों, तकनीकी संवर्ग समेत सभी विभागों में रिक्त पदों पर विज्ञापन जारी किया जाना चाहिए। साथ ही जैसे ही प्रदेश में हालात सामान्य हो सभी रिक्त पदों के लिए परीक्षाओं का आयोजन कर इसी सत्र में भर्तियों को पूरा करने के लिए कार्य योजना तैयार करने के लिए मुख्यमंत्री को सभी चयन संस्थाओं को निर्देशित किया जाना चाहिए। राजेश सचान, संयोजक युवा मंच। चाहे केंद्र की भाजपा सरकार हो चाहे उत्तर प्रदेश की योगी सरकार, इन दोनों सरकारों ने विद्यार्थियों को खूब छकाया है। अगर हम रेलवे की बात करें जो केंद्र सरकार की है, बैंक के बारे में अलग से वीडियो बना चुका हूं कि बैंक की जो भर्तियां हैं वो किस तरीके से 2014 से लगातार कम होती चली गई, चाहे वो बैंक पीओ की भर्ती हो चाहे वो क्लर्क की भर्ती हो। इसी तरीके से एसएससी का क्या हुआ, किस तरीके से पूरी की पूरी वैकेंसी फंसी रही और कितनी भर्तियां पूरी हो पाई, कितना विवाद रहा एसएससी की भर्तियों में। और अगर रेलवे की बात करें तो आरआरबी, एनटीपीसी और ग्रुप डी की जो परीक्षा है उस भर्ती को भी पंचवर्षीय योजना बना करके रख दिया है। लोकसभा चुनाव के पहले विद्यार्थियों से आवेदन ले लिए गए। देखिए यहाँ पर लिखा है कि चुनाव से पहले आए एनटीपीसी पदों का फॉर्म 2019 में भरवा दिया गया, चूंकि लोकसभा के चुनाव आने वाले थे। 2020 दिसंबर में परीक्षा शुरू की गई और इसके लिए भी विद्यार्थियों ने बहुत सारे धरना प्रदर्शन, बहुत सारे आंदोलन, बहुत सारी चीजें की, बहुत सारी लाठियां खाई। 8 अप्रैल 2021 तक परीक्षा ही चल रही है। अभी सीबीटी वन की परीक्षा भी खत्म समाप्त नहीं हो पाई है और उसको पोस्टपोन कर दिया गया। आगामी दिनों में परीक्षा होने की उम्मीद बहुत कम है और उसके बाद में ही ग्रुप डी की परीक्षा होगी। तो ये तो हो गया केंद्र सरकार का। इसी तरीके से अगर उत्तर प्रदेश की सरकार की बात करें तो उत्तर प्रदेश सरकार ने भी वो बहुत चालाकी दिखाई थी। उत्तर प्रदेश सरकार की चालाकी ये थी कि कम से कम चार साल पाँच साल ऐसे खा लिया जाए, चर्चा करके निकाल दिया जाए, और उन्होंने निकाल दिए बड़े बड़े दावे करके। जो पुरानी भर्तियां थी एक आध वो भर्तियां पूरी हुई, नई भर्ती एक भी नहीं आई, नई शिक्षक भर्ती एक भी नहीं आई, एक भी भर्ती पूरी नहीं हो पाई। यूपी ट्रिपल एस सी से इस सरकार से निकाला गया विज्ञापन एक भी पूरा नहीं हो पाया, जबकि 2016 की जो भर्तियां हैं वो भी बहुत सारी अभी भी लंबित हैं। इसी तरीके से दरोगा भर्ती का एक भी विज्ञापन नहीं आया, अभी विज्ञापन आया है तो पता नहीं उस भर्ती का क्या होगा, इस सरकार के कार्यकाल में पूरी हो भी पाएगी कि नहीं पूरी हो पाएगी। tgt pgt का जो विज्ञापन है जानबूझ करके लास्ट में लाया गया, लास्ट में कोरोना आ गया, यह भर्ती भी आपकी चली गई। इसीलिए विद्यार्थी ट्विटर में ट्रेंड करा रहे हैं कि अब यूपी में भी खेला हो गई। तो कुल मिलाकर के अब जो उत्तर प्रदेश सरकार अगर चाहती है कि कुछ अच्छा रहे, कुछ इज्जत बची रहे लोकसभा के विधानसभा के चुनावों में, तो अब सरकार को एक पूल बना करके एक स्पेशल टास्क फोर्स के तहत जितनी भी रिक्त पद हैं उनको सरकार भरे और पदों की जो भर्तियों की जो घोषणा है, नोटिफिकेशन इत्यादि है, उसकी घोषणा सरकार अभी ही कर दे ताकि विद्यार्थी इस कोरोना काल में अपनी पढ़ाई पूरी कर सकें। यही विद्यार्थियों की मांग है। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।